नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत यदि पीआईओ द्वारा भ्रष्टाचार को दबा कर झूठा रिपोर्ट किया जाता है या किसी भी तरह भ्रष्टाचार को दबाने का कार्य किया जाता है और इसकी शिकायत आप सूचना आयोग में करते हैं और वहाँ भी आपको उचित कार्रवाई नहीं होती है तो आप क्या करेंगे, इसके बारे में जानेंगे। चलिए, जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं, वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें, जिससे इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे के ग्रुप में अवश्य शेयर करेंगे। व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक जहां भी सुविधा हो वहां अवश्य शेयर करें तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो मैं आज बताने जा रहा हूं कि यदि आप लोग सूचना आयोग के भी क्रियाकलाप से, कार्रवाई से संतुष्ट नहीं हैं और लोक सूचना पदाधिकारी के झूठे रिपोर्ट या भ्रष्टाचार का यदि आपके पास पर्याप्त सबूत है तो आप सभी साक्ष्य के साथ, सभी सबूतों के साथ आप इसकी शिकायत लोकायुक्त कार्यालय, प्रत्येक राज्य में लोकायुक्त कार्यालय होता है, वहाँ भ्रष्टाचार से संबंधित ही शिकायत होती है, वहाँ आप उस साक्ष्य को लेकर एक लिस्ट बना लें तथा उस पर जो भी आपको शिकायत करना है पॉइंट टू पॉइंट एक आवेदन लोकायुक्त के समक्ष लिख करके आप पॉइंट टू पॉइंट आवेदन बनाएंगे और जो भी आप डॉक्यूमेंट्स संलग्न करेंगे सभी की पांच प्रति होनी चाहिए, क्योंकि लोकायुक्त कार्यालय में पांच प्रति में किसी भी शिकायत को ली जाती है तथा एक शपथ पत्र लगता है तथा एक सौ रुपये का आपको कोर्ट फी लगेगा तथा आप पच्चीस रुपये का एक वेलफेयर टिकट भी ले लेंगे। जिन्हें लोकायुक्त के कार्यालय से ही शपथ पत्र बनवाना हो वो एक पहचानकर्ता साथ में अवश्य लेकर जाएं और वहां आप सभी साक्ष्यों को संलग्न करते हुए सभी का कम से कम पाँच प्रति बना लेंगे जो लोकायुक्त कार्यालय में जमा होगा तथा एक प्रति आप अलग से अपनी जानकारी के लिए रखेंगे। जो किसी भी तरह के भ्रष्टाचार का पर्याप्त सबूत आपके पास है, पर्याप्त साक्ष्य है, तो आप इसकी शिकायत लोकायुक्त के समक्ष करेंगे तो निश्चित है कि वहाँ दोषी भ्रष्टाचारी अधिकारी कर्मियों पर, लोक सेवकों पर अवश्य कार्रवाई होगी। आप लोग एक बार अवश्य लोकायुक्त कार्यालय में भी शिकायत करें। कुछ वहाँ फ़ी के रूप में खर्च होता है, लेकिन उसकी शिकायत पर एक नियमानुसार शीघ्र कार्रवाई होती है तथा दोषी पाए जाने पर कठोर से कठोर सज़ा उन्हें मिलती है। इसलिए आप सभी आरटीआई के माध्यम से यदि भ्रष्टाचार का खुलासा किए हों या जिस किसी भी माध्यम से आपने भ्रष्टाचार का खुलासा किया है और उसका पर्याप्त सबूत है, ध्यान रखेंगे जो भी आप शिकायत करेंगे उसका पर्याप्त साक्ष्य आपके पास होना चाहिए और उसे आप संलग्न करके सभी को सेल्फ अटेस्टेड करके आप वहाँ शिकायत दर्ज करवाएंगे तो शीघ्र ही उस पर कार्रवाई होगी। और आशा है आप लोग इसका लाभ लें और जिससे इस देश में हो रहे भ्रष्टाचार में कमी आए, जिससे हम लोगों का कार्य भी बिना घूस दिए, बिना रिश्वत दिए सही ढंग से करवाया जा सके। इतना ही आप लोगों की सेवा में। जय हिंद।